ये, मौरल विचन के अब्दुल बारी है ये तो अच्छा बच्चा है ये दुआए सिखता है अच्छी बाते वताता है आओ सीखे अब्दुल बारी के संग अब्दुल बारी आप लोगों को चांद दिखाओ जी आपा ये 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 लोजान का महीना आ गया दिख गया है चांद भी अब हम रोज रखेंगे अफ्तारी और सहरी भी आओ बढ़ कर हिस्सा ले हम पूरे रोज रखे रह्मतों का महीना रोजों का महीना है नेकी का है ये महीना अब बढ़ कर हिस्सा ले हम पूरे रोज रखें पुरान का है महीना हम दिलाव ज्यादा करें इस महीने में हम ज्यादा बहुत ज्यादा सद्गा करें नमाजों की पाबंदी का हम ज्यादा खयाल रखें आओ बढ़ कर हिस्सा ले हम पूरे रोज रखें ये सबर वाला महीना हम मीठी बात करें इस महीने में रोजाना हम सत्तरा विपढ़ें आओ बढ़ कर हिस्सा ले ये महीना इतना प्यारा नेही है मकसद हमारा अपनी मक्फीरत का मौका इसमें न गवाना आव बढ़कर हिसा ले हम पूरे रोजे रखे रमजान का महीना आ गया दिख गया है चाल भी अब हम रोजे रखेंगे अफ्तारी और सहरी भी आव बढ़कर हिसा ले हम पूरे रोजे रखे आव बढ़कर हिसा ले हम पूरे रोजे रखे ये लो नवेद अरे रे कैच करो सरफरास तुम बराबर नहीं फेकते और कहते हो कैच करने मैं बराबर फेकता हूँ तुम पकड़ते ही नहीं अब बॉल को फेको भी नवेद ये लो ये मैंने कैच किया सरफरास सया रहो असलाम वालेकुम वालेकुम असलाम वरहमतुल्ला तो बच्चो आज पहला रोजा किस-किस ने रखे हो मैंने मैंने भी रखा हूँ रोजा माशालला सभी ने रखे हो तो सभी ने रमजान का अपना अपना करना चाहिए हाँ हाँ बताओ अब्दुलबारी हमें अपनी नमाज को वक्त पर जमात के साथ परना चाहिए और हमें ज्यादत से ज्यादा नवाफिल इबादत भी करना चाहिए शाबाज इस महें ने शैतान को कैद कर लिया जाता है हमारे लिए आसान हो जाता है कि हम ज्यादा से ज्यादा अबादत करें लेकिन चाचा जान हम शेडिल क्यों बनाएं हम अपने काम, पढ़ाई और खेल और दिन बर की सारी एक्टिविटीस का शेडिल बनाएं, उन कामों को ना करें, जो ज़रूरी नहीं ताकि ज्यादा वक्त अबादत में दे सकें जी अबाब, मैंने और अब्दुल बारी ने एक हफ़ते पहले ही तैयारी कर चुके हैं हमने अपना शेडिल पहले ही बना लिये हैं अच्छा माशालला, अब मैं चलता हूँ बच्चो आप लोग खेलो, लेकिन घर जल्दी चले जाना जी अबाब, ज्यादा खेलोगे तो भूग लग जाएगी और इस महेने खेल कम और इबादत ज्यादा ठीक है चाचा जान, हम बस अभी चले जाएंगे अबा अस्सलाम अलेकूम मुझे भी जाना है अन्शेरा, अम्मी इंतिजार करते होंगे हम, चलो हम भी जाते है, नमाज का वक्त भी होने वाला है अब्दिल भारी, क्या तुम्हें इफ्तारी की दुआ याद है? मुझे याद है, मगर कुछ कुछ भूल गया हो कोई बात नहीं, हम सभी अक्सर भूल जाते है, क्योंकि साल में एक ही महीना पढ़ते है चलो क्यों हम सब इसे दोहरा ले, जो कोई भूल गया है, उसे याद हो जाएगा ये ठीक रहेगा अंशरा, दरसल मैं भी भूल गई हूँ ठीक है, तो अब्दिलबारी हमें पढ़ाएंगे ठीक है, जहब जमाओं, वबतलतिल उरुकूं, वबतलतिल गुरुकूं, वसबतल अजरू, इंशाल्ला माशालल अब्दिलबारी, तुम्हें तो पूरी दूआ याद है, इसके माइने भी हम इस समझ लेना चाहिए वो दरसल मुझे नहीं मालूम इसके माइने है, प्यास बुझ गई, रगे दर हो गई, और अल्ला ने चाहा तो अजर भी साबित होगा लेकिन इसके माइने से लगता है, जैसे हमने कुछ खाकर इसे पड़े है, हालंकि इफ़तारी से पहले की दूआ है ना नहीं, ये रसूल सुर अल्ला हो अलियो सलम का तरीका है, आओ मेरे साथ, हम इसे समझते हैं वो इस दूआ को हमेशा इफ़तारी के वक्त पढ़ते, मकलब कुछ खाने के साथ साथ, या फिर कुछ खा लेने के बाद हाँ, क्योंकि हम दूआ में कहते हैं, प्यास बुझ गई, रगितार हो गई, और ऐसा तो खाने पीने के बाद ही होगा ना तो फिर इफ़तारी से पहले की दूआ क्या है? अफ़तारी से पहले हम बहुत सी दूआए कर सकते हैं, वो वक्त होता ही है दूआओ का खाने से पहले क्या पढ़े? खाने से पहले बिसमिल्ला कहे, जिस तरह हमेशा कहते हैं तो क्या हम खाने की नियत नहीं करे नियत तो हमारी उसी वक्त हो गई जब हम दूसरे काम छोड़कर इफ्तारी के लिए बैठे या फिर उसी वक्त हो गई जब हम इफ्तारी के सामान लाने लगे और उसे काटने पकाने लगे ताकि हम आज के रोजे की इफ्तारी करे अब हमें कहते हैं इसलाम आसान है और हमें उसमें नई बाते लाकर मुश्किल नहीं बनाना चाहिए ये बड़ा गुना है ठीक है मैं भी आच्छे इसा ही करूंगा क्योंकि हमारे सामने जब हक बात आ जाए तो उसे अपना रेना चाहिए बिलकुल तो ठीक है जोहर की नमाज बात मैद में मिलते हैं असलाम वालेकूम क्या बात है नवेद नमाज पढ़ने नहीं आया जरूर किसी काम में लग गए होंगे और शायत घर में ही नमाज पढ़ लें हां हो सकता है चलो थोड़ी दिर खेल आते हैं सर्फरास तुमने अम्मी अब्बा से इजाज़त तो लिये थे ना कि हम नमाज बात कुछ दिर खेल कर जाएंगे हां मैंने इजाज़त लिया हो ये बहुत अच्छा किये चलो अब जली चले बाद में घर जाकर गुरान भी पढ़ना है असलाम अलेकूम वालेकूम असलाम आपा नमाज हो कई आप लोगों की जी आपा सर्फरास नवेद कहा ह पता नहीं वो मस्जिद में भी नजर नहीं आया अब्दिलबारी सर्फरास सुनो क्या हुआ नवेद किस्तरा क्यों भागे चले आ रहे हो सब खहरियत तो हैना नवेद इतनी जोर से चिलाते हुए क्यों आ रहे हो अब्दिल्बारी गजब हो गया क्या हुआ मुझसे मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई क्या हुआ आखिर बताओ भी नवेर क्या गलती कर दिये वो मैंने मुझसे दरसल मेरा रोजा तोड़ गया क्या तुमने रोजा तोड़ दिये रोजा तोड़ दिये नवेद ने कहा रोजा तोड़ गया तोड़ा नहीं नवेद कैसे तुटा रोजा मैंने खाना कहा लिया और पानी भी पी लिया क्या तुमसे तो वुका रहा ही नहीं जाता हमेशा खाते रहते हो पैसे रखोगे रोजे ऐसा नहीं कहते सरफराज लेकिन तुमने खाना क्यों खा लिये भूल कर खा पी लिया भूल कर खा लिये तुम्हें याद नहीं रमजान है, हम रोजे से है मैं खाना खाकर पानी पी रहाता तब मुझे याद आया मैं तो हमेशा याद रखता हूँ कि मैं रोजे से हूँ नवेत, जब तुम्हें याद आया तो क्या उस वक्त तुम रुख गए खाने पीने से हाँ, रुख तो गया था लेकिन अब क्या फाइदा रोजा तो तूट गया नहीं, ऐसा नहीं है मुझे याद नहीं आ रहा कि ऐसा होने पर वाकई में रोजा तूट जाता है क्या, क्यों नहीं हम अबबा से पूछ ले अबबा ने बोले थे कि जब भी कोई मसला हो तो हम उनके साथ शेयर करे हाँ, अब्दुलबारी हमारे वालदयन हमारी सही रहनुमाई करते हैं हाँ, हाँ, चाचा जान से पूछाते हैं आप लोग जाओ, मुझे अमीने जली लोटने बोले थे अंशरा हम बाद में मिलेंगे ठेक है आमीना, असलाम वालेकूम अब असलाम वालेकूम वालेकूम असलाम, नमाज हो गई बच्चो जी अबबा, कैसे हो नवेद, सरपराज? हम अच्छे है, अलहम्दुलिल्लाः आप कैसे हो चाचा जान? अलहम्दुलिल्लाः, मैं भी ठीक हूँ अबबा, दरसल हमें आपकी मदद चाहिए अच्छा, कहो क्या बात है? दरसल नमेद ने रोजे की हालत में गल्दी से भूल कर खाना खा लिया और हम सब परिशान है कि उसका रोजा तूट तो नहीं गया अहा, तो ये बात है नमेद, वाके में तुम्हें याद नहीं था? जी, मैं बिल्कुल भूल गया था ठीक है, तुम्हें जब याद आया कि तुम रोजा हो, क्या तुम उस वक्त खाने पिने से रुख गये? जी, मैं रुख गया तब तु रोजा नहीं तुटा सच में चाचा जान, क्या मेरा रोजा नहीं तुटा? हाँ, अगर रोजे की हालत में कोई भूल से खा ले, तो ये अल्ला की तरफ से है, उसने जिसे चाहा खिला दिया, इससे रोजा नहीं तुटा अरे वा, तुमने सुने सरफराज, मेरा रोजा नहीं तुटा, वा, अब्दुर बारी, मेरा रोजा नहीं तुटा माशालाब जजा कर लग है चाचा जान आप लोग नहीं जानते मुझे कितनी खुशी हो रही है अब तुम रोजे को पूरा करो लेकिन बच्चों रोजे में ज्यादा से ज्यादा इबादत अच्छे काम करो इससे हमें याद भी रहेगा कि हम रोजे से है जी अब से मैं हमेशा याद लखूंगा जजा कर लग है रबा बारक अल्ला फिकूम अब हमें इजाज़त दीजिए मैं नवेद और सरफरास को बाहर छोड़ कर आता हूँ ठीक है अब्दुलबारी अब्दुलबारी मैं कुरान की तिलावत करने जा रही हूँ तुम भी जल्दी आओ जी आपा मैं बस अभी आया अस्सलाम अलेकूम मेरा रोजा नहीं तुटा अब बस भी करो नवेद इतना जंप मारोगे तो भूग जादा लग जाएगी वो तो उचलेगा ही ना अब अन जाने में ही सही लेकिन पेट जो भर गया है ना नहीं नवेद को अपने रोजे के पूरे होने पर खुशी है चलो अब कुरान परदा है हम असर की नमाज बात मिलते है ठीक है अब्दुलबारी जजा कल्ला कैर अच्छा हुआ तुमने मुझे अपने अब्दु से मिला दिये ठीक है दोस्तों मैं भी जा रहा हूँ असलाम उलैकूम मेरा रोजा नहीं तुटा मेरा रोजा नहीं तुटा नवेद, मैंने एक पारा कम्पलीट कर लिया और अल्ला ने चाहा तो इस महिने में मैं जादल से जादा कुरान पडूँ गा मैंने भी पूरी कोशिक किया लेकिन एक पारा पूरा नहीं हुआ कर मैं थोड़ा जादा पडूँ गा अब्बा तो रोजा ना कुरान का तर्जुमा भी करते है ताकि हम सिर्फ अर्बी में ही नहीं बलकि कुरान को अपनी जबान में भी समझे अरे वा, ये तो बहुत अच्छी बात है मैं भी कल से आउंगा तुम्हारे गर कुरान सुनने जरूर नवेद, मैं तुम्हारा इंतिजार करूँगा क्या बात है सरफराज, तुम इतने खामोश क्यों हो तुमने कितना पढ़े आज वो क्या का हो, असल में मुझसे बहुत बड़ी कलती हो गई और पता नहीं मेरा रोजा होगा भी या नहीं अब तुमने क्या कर दिये सरफराज दरासल मैंने अम्मी से जुट बोल दिया कि मैं कुरान पढ़ने बैटा था जब कि मैं नहीं बैटा ओ, तुमने जुट बोल दिये हाँ, और अम्मी कहते है हमें किसी भी हाल में जुट नहीं बोलना चाहिए हमेशा सच बोलना चाहिए क्योंकि ये गुना है और मैंने रोज़ा रखकर गुना कर दिया हाँ, ये बात तो बिल्पुल सही है अब क्या करें? सर्फरास का तो पूरा दिन भूका रहना जाया हो गया हाँ ना, मुझे जूट नहीं बोलना चाहिए था सर्फरास, उदास मत हो जाओ हाँ बच्चो, ये अच्छी बात है कि इस गलती का तुम्हें एसास है और इससे तुम दुखी भी हो लेकिन सिर्फ गमगें रहने से गम और बरता है तो मुझे क्या करना चाहिए उस्ताद? तुम्हें अल्ला से मौफी मांगनी चाहिए और दुबारा ऐसे गुना के काम नहीं करना चाहिए तो क्या मेरा रोज़ा नहीं तूटेगा? अल्ला ने चाहा तो नहीं तूटेगा लेकिन याद रुखो बच्चो, रमज़ान आया ही इसी लिए है ताकि हम متखी बन सके मतलब परेहित गार और गुनाहों से बचने वाले बन सके अल्ला ताला कुरान में फरमाता है कि हमने तुम पर रोज़े फर्स किये जिस तरह तुम से पहले के लोगों पर फर्स किये थे शायد कि तुम परेहित गार बनो इसलिए बच्चों हमें गुनाहों से बचना चाहिए मतलब मैंने इस अजीम महिने में भी गुना कर दिया तो मेरा रोजा कैसे होगा अल्ला से माफी मांगो वो बड़ा ही रह्मान और रहीम है माफ कर देने वाला है लेकिन शर्ट ये है कि हम दोबारा इसी गलती ना करें हाँ सर्फरास तुम अल्ला से माफी मांगो शायद वो तुम्हारा रोजा कबूल कर ले और माफ भी कर दे हाँ अवेद मैं अल्ला से माफी रस तलब करता हूँ लेकिन ये उस्ताद कहा चले गए पता नहीं अभी तो यही थे हैर चलो अब घर चलते है इफ्तारी के लिए बहुत कम वक्त है और हमें दुआ भी करना है सर्फरास तुम इफ्तारी से पहले दुआओं में अल्ला से माफी तलब करना हाँ जरूर तुम लोग भी मेरे लिए दुआ करना कि अल्ला मेरे रोजे को कबूल कर ले ठीक है सर्फरास इंशाओ अल्ला अस्सलाम उल्यकूम वालेकूम अस्सलाम मुझे लगी रहाता नवे दुसरे ही तिन्चे तरावी आने में सुच्टाएगा और हमें उसे लेने जाना होगा लेकिन पहले देख रहते हैं आखिर माजरा क्या है होगा क्या अफ़तारी के बाद गेम केल रहा होगा या सो रहा होगा ऐसा नहीं कहते सर्फरास गुमान नहीं करना चाहिए जब तक अपने आखों से न देख ले तब तक किसी के बारे में कुछ भी सोचना या बोलना नहीं चाहिए असलाम आलेकुम वालेकुम असलाम बच्चो खाला नवेद नमाज नहीं आ रहा नवेद की तबे थोड़ी खराब है बच्चो उसे दर असल उल्टी और बदज्मी हो गई है असल में उसने अफ्तारी में कुछ जादा खालिया था ओ, अल्ला उसे शिफा दे ठीक है खाला, हम उसे कर स्कूल में मिल लेंगे अब हम चलते है, नमाज का वक्त हो चुका ठीक है बच्चो, असलाम उल्यकुम वालेकुम असलाम देखे अब दिल्बारी, मैंने कहा था ना ये खाकर आराम कर रहे होंगे ऐसा नहीं है, नवीर की तबियत खराब हो गई है हाँ तो किसने कहा था इतना जादा खाने को जादा तो हम सभी खाते है इव्तारी में मैं रात में इस बारे में अभब से पूछूँगा चलो अब जल्दी जल्दी, ने तो ईशा जमात से नहीं मिलेगी रह्मतो का महीना, रोजो का महीना तो कैसा रहा तुम्हारा पहला रोजामिना अंशरा मैं नहीं रख पाई कल रोजा दो फैर बाद मुझसे भूग बरदाश नहीं हुआ तो अमी ने कहा धीरे धीरे रोजे रखना क्योंकि अगर तबीत खराब हो गई तो एक भी रोजा नहीं रख पाऊंगी हाँ यह अच्छा किये तुमने वसे भी अभी रोजे फर्ज नहीं हुए फर्ज नहीं हुआ तो क्या हुआ रोजे रखना चाहिए इन्हें तो बस सहरी और इफ्तारी में खाना होता है आओ नवेज से मिलाते है उसकी तबीत कल से खराब है हाँ चलो मुझे भी अपनी किताब लेनी है कम्प्लीट करने दिया था वो देखो जिसे खेल रहे है उमने तो कहा था नवेज की तबीत खराब है और ये तो यहाँ खेलने में लगे है असलाभ वालेकुम सलाम अरे नवेज तुम यहाँ खेल रहे हो हाँ अब्दुल बारी लेकिन कल राज से तुम्हारी तबीत खराब थी ना और शायद इसी वज़ाए से तुम स्कूल भी नहीं आए। हाँ, लेकिन सुभा से थोड़ा आराम है। तो स्कूल क्यों नहीं आए। स्कूल जाने की वक्त खराबती तबियत। लेकिन अभी तुम खेल रहे हो। हाँ, अब्दुर्बारी, मैंने आज भी रोजा रखा हूँ। और भूक का एहसास ना हो, इसलिए सोचा थोड़ा दिल बहला रहेगा खेलने से। ये तुम क्या कर रहे हो नवेद। रोजे में इबादत के बदले तुम स्कूल की छुट्टी करके खेलोगे। वो भी दिल बहलाने के लिए। देखो नवेद, हमें रोजा सिर्थ भूके रहने के लिए नहीं रखना है कि बस कोई सुरत खेल कुद कर वक्त गुजर जाए और हम इफ्तारी में खाले। बलकि हमें अपने काम और जिम्मेदारियों को करते हुए इबादत करनी चाहिए। हाँ, और हमें भूक को एहसास करना चाहिए। ताकि हमें पता चले कि गरीब लोग किस तरह आधा पेट खाते हैं या उससे भी कम। अमी कहते हैं कि हम रोजा रखकर किसी पर इहसान थोड़ी ही करते हैं कि हम अपने काम और जिम्मेदारियों से भागते फिरें। हाँ, ठीक है, मैं खिलोना रखकर आता हूँ, हम जहुर में मिलते हैं। और नवेद, कल तुम्हें बदजमी हो गई थी ना। हाँ, बिलकुल, इफ्तारी के बाद तब्यद बहुत खराब थी और बाद में बदन बिलकुल धीला हो गया था। मैं बिस्टर से उटने ही पा रहा था, इसलिए तरावी नहीं आया। ऐसा नहीं है, बदन धीला नहीं हुआ, बलके बदन में सुस्तिया गई थी, कहो। हाँ, नवेद, मैंने कल अबबा से पूछा, तो उन्हों ने बताए, कि दिन बर भूके रहकर, हमें इफ्तारी में एक साथ बहुत जादा नहीं खाना चाहिए। लेकिन भूक इतनी लगी थी, और सामने इतनी सारी चीज़े थी, तो भला कैसे रुकता मैं खुद को। देखो, अल्ला के रसूल से अल्लाह ये तरीका था, कि वो इफ्तारी में पहले गीले खजूर खाया करते, और वो ना हो तो सुछे खजूर, और वो भी ना हो तो कुछ सी पानी, तो हमें भी ऐसा ही करना चाहिए, और फिर मगरिब पढ़कर दूसरी चीज़े खाले, वो भ ना जितनी जरूरत हो, हाँ, बहुत ज़्यादा खाने से पेट दर्थ होता है, और बदन में सुस्ती भी आ जाती है, और अगर हम साइन्टिफिकली देखे, तो खजूर में शुगर, फैड, प्रोटीन्स और दूसरे जरूरी विटामिन्स होते हैं, और खजूर हमारे पहले खजूर खाने से पेट का हाजमा भी ठीक रहता है, और चुकि खजूर खाने से शुगर रिवल सही रहता है, जिससे हमारी भूग कम होती है, और हम बहुत ज़्यादा खाने से बच जाते हैं, ठीक कहा ना मैंने आपा? बिल्कुल ठीक कहा, तो हमें भी नबी सलिल्लाह वली वसल्म की इन सुन्नतों को अपनाना चाहिए, ताकि हमारे रोजे ठीक तरीके से हो, और हम सुस्त और बीमार ना हो जाए, बल्कि हमारा बदन चुस्त रहे, और हम अपनी पढ़ाई और दूसरे कामों को भी सही तरह से अब दिल्बारी हम घर जा रहे है, तुम भी नमाज बाद जल्ली घर आ जाओ, जी आपा, मैं जल्ली आ जाओंगा, आज मैंने सहरी में बहुत कम खाया था, इसलिए भूग जादा महसूस हो रही है, लेकिन रमजान के महीने में कितना चलगता है, हर तरफ लोग इबादत म नजर आते है, कोई किसी से जगरता नहीं, और अल्ला सुभानवत आला यही तो चाहते है, यह साल के बाकी महने भी ऐसे ही गुजारे, मैं तो ऐसा ही रहूंगा, इंशाल्ला, इंशाल्ला, प्यारे बच्चों, दोस्तों, बज़र्गों, अमिद आप लोग एपिसोड पसं है, या उन्होंने हमें रिक्विस्ट किया था कि रमजान के उन्वान पर कोई एपिसोड बनाई जाए, अब्दुल्बारी एनिमेशन को लेकर, तो दरशाल वक्त के किलत थी, और अलावा इसके रमजान, चुकि एक वास टॉपिक है, उसके बहुत सारे शोबे हो सकते है, एक कानी लंबी हो सकती है, लेकिन वक्त को देखते हैं, हमने उसी अब्दुल्ला एनिमेशन के पूरी कानी को लेकर, एक नए सीरे से, नए किर्दार अब्दुल्बारी के कारेक्टर्स और इनके लोकेशन, और इनकी वोइस में यह बनाकर हमने पेश किया है, इंशालला आ इस स्टोरी में तो ज्यादे आपने आपको रिलेट करेंगे, इंशालला यही वजाती कि हमने उसी कहानी को रिपेट किया, आप लोगो पसंद आया होगा दोस्तों, अलावा इसके हमने रिक्वेश्ट किये ते रिसेंट वीडियो में कि आप अपने बच्चों के तीस इस सब्मिट करना है, कैसे वीडियो बना रहे हैं, सारी डिटेल इसमें दीविए, आप जरूर जाए और अपने बच्चों के वीडियो थे ताकि आप उसे इस से पहले पछले करें, बच्चों को एक मोटिवेशन मिलेगा उसे इंशालला, क्योंकि बच्चे पसंद करते है अबदुलबारी एनिमेशन को तो अबदुलबारी कैरेक्टर के साथ जो है उसकी जो है ग्राफिक के साथ जो है इंशालला, उनकी वीडियो सो हम पब्लिश करेंगे, दोस्तों दौा की दरफास्त है और जो है आप सब्सक्राइब के बटन को दबाना ना भूले, अलावा आप जो है बेल का एकन को जरूर क्लिक करें ताकि आपका हमारे अपडेट्स के नोटिक्रेक्शन मिलते रहें इंशालला, बोलते बोलते दर रसल मैं भूल जाता हूँ, तो अब डाउंस होते रहें इंशालला, बरदाश करें आप लोग, जजाकि लला खेर, अस्सलाम अले आप चुझी!